हेलो गाइस, मैं engineer Sanjay, platform education centre private limited and Rukmini Prakashan के तरफ से आज आप लोगों के संदर्भ बहुत दिन से जो इंतजार था, जो अभी स्टूडेंट का रिक्वायरमेंट है उसके अनुसार जो आपका सामने एग्जाम है railway NTPC and group D, उसको देखते हुए बहुत बेहतरीन बुक एक रुक्मिणी प्रकाशन ने लाए हैं और उस बुक के बारे में हम कुछ बताना चाहेंगे कि आप लोग इस बुक को पढ़ करके किस तरह से फायदा ले सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ यदि प्लेटफॉर्म में पढ़ाते हैं तो साथ में हम एग्जाम का भी तैयारी करते थे और एक स्टूडेंट के नाते इस किताब को हम देखे हैं, मतलब किस तरह से स्टूडेंट व्यू से एक बुक होना चाहिए। अपकमिंग एग्जाम में रेलवे का एनटीपीसी हो, ग्रुप डी हो, ALP हो, एसएससी हो, सारे एग्जाम को देखते हुए इस बुक को इतने बेहतरीन ढंग से लिखा गया है। इसके बारे में आप लोगों को कुछ जानकारी देते हैं, क्योंकि हम भी एग्जाम दिए हैं आ, रेलवे सबका, एसएससी सबका, तो कहाँ पर क्या दिक्कतें होती हैं तो देखते हैं। तो हम अभी हम बात कर रहे हैं भौतिक विज्ञान का, तो इस बुक का हम कुछ पहले आपको शॉर्ट अपकमिंग बता देते हैं। यह है कि अभी तक जितने एग्जाम हुए हैं रेलवे का, एनटीपीसी हो, ग्रुप डी हो या ALP हो या एसएससी हो, ये सारे का साइंस के फिजिक्स का कलेक्शन है इसमें और चैप्टर वाइज है। चैप्टर वाइज क्या किया गया, आपको सॉल्यूशन किया गया। सबसे पहली बात, चैप्टर स्टार्ट होने से पहले आपको कॉन्सेप्ट दिया गया है, उस कॉन्सेप्ट से आधारित उसी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड उस उससे जितना क्वेश्चन आपको पूछा है एग्जाम में उसके नीचे क्वेश्चन दिया गया और हर एक क्वेश्चन का जो है डिस्क्रिप्टिव बहुत अच्छा से कॉन्सेप्ट के साथ किया गया है और जहां पर जो ट्रिक की आवश्यकता है वो ट्रिक वहां पे लिखा गया है। और चैप्टर यदि देखेंगे जितना भी एग्जाम में क्वेश्चन आए हैं अभी लेटेस्ट पैटर्न का, वहां तक का सारा क्वेश्चन सारा चैप्टर वाइज इसमें दे दिया गया है। सबसे जो मेन बात बातें होती हैं भौतिकी का सबसे इंपॉर्टेंट होता है आ, वह फिजिकल फार्मूला, मतलब फिजिकल फार्मूला यदि आपको सारे पता है तो आप क्वेश्चन को खटखट बनाएंगे। उसके बाद है मात्रक बीमाएं, यानी सारे चैप्टर एक सिलसिले ढंग से जो है इसमें दिया गया है। और मोशन हो गया, उसके बाद प्रोजेक्टाइल मोशन हो गया, लिफ्ट। अब ये देखेंगे बहुत सारे टीचर लोग और अदर यूट्यूबर लोग इसके बारे में बताई हैं, इससे उतने बताने की आवश्यकता नहीं है, फिर भी हम अपने ढंग से बता देते हैं कि आखिर इस बुक के अंदर खासियत क्या है, इस बुक में होना चाहिए क्या, स्टूडेंट की रिक्वायरमेंट क्या है। तो इस तरह से ये सारे आपका क्या गया है, टॉपिक दिया गया है। A to Z topic, friction हो गया, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन हो गया, वृत्तीय गति एवं घूर्णन गति, circular motion and rotational motion, इस तरह से सारे टॉपिक है। टोटल यहाँ पर 18 19 है। फिर यदि हम नेक्स्ट का बात करते हैं तो नेक्स्ट टॉपिक आप देखेंगे इसमें आ रहे हैं एक मिनट। नेक्स्ट है फिर आज का ट्वेंटी हो गया थर्मल, थर्मल एक्सपेंशन, स्थिर वैद्युत, गैसों का अनुपात, ये सारे टॉपिक बाय टॉपिक अच्छे से दिए गए हैं। जिस तरह से फिजिक्स है उसी तरह से केमिस्ट्री, उसी तरह से बायोलॉजी पूरा संलग्न अच्छे से दिया गया है। फिर हम बात करते हैं यदि ये आपका रसायन विज्ञान का हो गया, रसायन विज्ञान का भी सारा टॉपिक ए टू जेड को टॉपिक अच्छे से दिया गया है। इंट्रोडक्शन दिया गया है, पदार्थ का वर्गीकरण है, परमाणु संरचना है, रासायनिक बंधन है, तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण है, रेडियो सक्रियता है, अम्ल भस्म व लवण है, ऑक्सीकरण व अवकरण, गैसीय अवस्था, घोल या विलयन, मतलब जितने एग्जाम में टॉपिक आते हैं सारे टॉपिक को कवर किया गया है। सबसे बात खासियत हम बात बोल रहे हैं कि अभी तक जो लेटेस्ट पैटर्न में है, जितना भी एग्जाम आया है, एग्जाम में क्वेश्चन आया है, सारे एग्जाम का क्वेश्चन इसमें दे दिया है, खास करके रेलवे और एसएससी का। इसके बाद हम फिर बात करते हैं आपका बायोलॉजी का। इसी तरह से आपका बायोलॉजी का भी है, सारा कंटेंट दिया गया है। अब इसके हम कुछ खासियत की बात करते हैं कि इस बुक में किस तरह से आपको क्वेश्चंस लिखा गया है, किस तरह से डिस्क्रिप्शन है, किस तरह से एक्सप्लेनेशन है, थ्योरी किस वे में है। जो आप पहले पढ़ते थे उससे कुछ अलग है, जो लेटेस्ट में अभी एग्जाम में पूछा है। सपोज that हम कोई एक क्वेश्चन ले रहे हैं, आ, जिस तरह से ये क्वेश्चन हो गया आपका ये, उसके बाद फिर इसके बारे में थ्योरी के बारे में बताया गया है। चलिए एक साधारण सी बिंदु पर हम बात करते हैं। प्रमुख पॉइंट है कुछ, हर एक चैप्टर के स्टार्ट होने से पहले इस, इस ढंग से आपको एक छोटा सा थ्योरी मिल जाएगा। आप लोग सब पढ़ते होंगे कि लिफ्ट में एक सरल मशीन या, यानी लिफ्ट में कोई व्यक्ति यदि खड़ा होते हैं तो उसका जो है क्या-क्या उससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, क्या-क्या संभावनाएं आते हैं। तो लिफ्ट का यहाँ पर यदि बात करेंगे, सब पढ़ाते हैं कि लिफ्ट विराम अवस्था में रहता है तो क्या होगा, इस पर हम एक्सप्लेनेशन नहीं करेंगे ज्यादा। लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर गति करेंगे तो क्या करेंगे, लेकिन यहाँ देखिए लिफ्ट ए त्वरण के साथ ऊपर की ओर गति कर रहा करता है अथवा नीचे की ओर मंदन करता है। अब इस बार क्वेश्चन एक पूछ दिया मंदन से रिलेटेड लिफ्ट में, सबको स्थिति बहुत दयनीय हो गया कि अरे ये तो पढ़े ही नहीं थे, ALP हो गया या फिर ग्रुप डी हो गया, एनटीपीसी हो गया। तो ये सारे पॉइंट को बारीकी से रखा गया है। यहीं पे जो एक्स्ट्रा पॉइंट होता है आपका वो सारे थ्योरी में दिया गया है। फिर लिफ्ट में जी त्वरण के ऊपर की ओर गति करता है अथवा नीचे की ओर मंदन करता है, यानी इस पे जो संभावना क्वेश्चन अधिक से अधिक बन सकता है वो सारे को अच्छे ढंग से दिखाया गया विथ फिगर। यहाँ पर सारा निष्कर्ष भी दे दिया है क्या होगा नहीं होगा। अभी हम इसको समझा नहीं रहे हैं, सिर्फ हम बता रहे हैं। उसके बाद फिर हम बात करते हैं लिफ्ट की रस्सी टूट जाए तो ये नॉर्मल आपको सब मिला सब बुक में मिल जाएगा, लेकिन इसमें एक्स्ट्रा क्या है, साथ में ये मंदन जो अभी लेटेस्ट पैटर्न पे क्वेश्चन पूछा है वो भी बता दिया गया है। एक्स्ट्रा पॉइंट यहाँ पर देखिए सेवन नंबर पॉइंट एक एक्स्ट्रा भी दिया गया है। तो इससे संबंधित जो लेटेस्ट पैटर्न अभी क्वेश्चन आया है उसको देखते हुए ये क्या किए हैं, सारे इसमें अच्छे से डिस्क्रिप्शन कर दिए हैं। ठीक है, अब यदि हम कुछ क्वेश्चन का बात करते हैं और फिर इसमें आपको लोड भार इस तरह से दिया गया है, सेम इसी तरह से आपको बायोलॉजी में भी दिया गया है, सेम इसी तरह से आपको केमिस्ट्री में भी दिया गया है। और जहां पर क्वेश्चन जाएंगे ना तो उस क्वेश्चन से रिलेटेड हर एक 10 पॉइंट 15 पॉइंट आपको मिलेगा एक क्वेश्चन पर कॉन्सेप्ट के साथ। ऐसा नहीं कि चलो साइंस है तो उसका तरीका जो मन हो गया सो लिख दिए, लेकिन ध्यान में रखना साइंस को कभी भी आप ट्रिक के माध्यम से बहुत आगे तक नहीं ले जा सकते हैं। जब तक आपको कॉन्सेप्ट नहीं रहेगा तब तक आप लोग उसको अच्छे से नहीं सॉल्व कर सकते हैं। तो आशा करते हैं कि इस बुक को पढ़ करके आपको एग्जाम में अच्छा मार्क्स ला सकते हैं, एग्जाम में अच्छा मार्क्स लाने का कोशिश करेंगे, आपका एग्जाम बेहतर हो इसके लिए रुक्मिणी प्रकाशन प्लेटफॉर्म की तरफ से बहुत मेहनत करके ये तीनों बुक अभी जो लेटेस्ट एग्जाम है उसको देखते हुए लाया है। तो इस बुक का लाभ लीजिए और ये बुक सभी जगह आपको अवेलेबल है, अमेजन पे हो गया या बुक शॉप पे हो गया, सभी जगह अवेलेबल है। तो बहुत अच्छे से एग्जाम दीजिए, पढ़िए खूब मन लगा करके। Thanks, best of luck.